नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बनाने के लिए Plinth बीम में कितने एमएम की स्टील लगानी चाहिए, और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि Plinth बीम में टोटल नंबर ऑफ स्टील कितनी होनी चाहिए, स्टील का साइज क्या होना चाहिए, और स्टील में कुछ इस तरीके से जो रिंग लगती है, एक रिंग से दूसरे रिंग के बीच की दूरी क्या होनी चाहिए। एक एक करके फुल इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो सबसे पहले यदि हम Plinth बीम की बात करें तो आप देख सकते हैं कि फाउंडेशन और फाउंडेशन के बाद Plinth बीम के लेवल तक कॉलम को बनाने के बाद इसी कॉलम के ऊपर आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से चारों तरफ जहां पर भी वाल आनी है, यानी कि जहां पर दीवार बननी है, वहां पर कुछ इस तरीके से Plinth बीम को बनाया जाता है। और Plinth बीम के माध्यम से ही सभी कॉलम को एक दूसरे से कनेक्ट किया जाता है, जिससे पूरा का पूरा घर एक ही डोर में बंध जाए। तो यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि यदि हम ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो हमें Plinth बीम में कितने एमएम की स्टील यानी कि सरिया लगानी चाहिए। तो सबसे पहले आप यहाँ पर बहुत ही अच्छे से देख लीजिए कि Plinth बीम की कुछ इस तरीके से ढलाई करने से पहले, यानी कि Plinth बीम में कंक्रीट डालने से पहले कुछ इस तरीके से Plinth बीम का स्टील जाल बनाया जाता है, जिसमें कुछ इस तरीके से मेन बार होती है और मेन बार के साथ साथ आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से रिंग बनाया जाता है। इसको हम टाई या फिर स्टीरम बोलते हैं। तो यदि आप ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो आपको Plinth बीम में 12 mm की स्टील यूज करनी चाहिए। और यदि हम 12 mm स्टील की बात करें तो इसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में फोर सूता स्टील बोलते हैं। तो ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बनाने के लिए Plinth बीम में आपको कुछ इस तरीके से 12 mm की स्टील का यूज करना है। और आप यहाँ पर बहुत ही अच्छे से देख सकते हैं कि Plinth बीम का स्टील जाल बांधा जा रहा है। तो इसी तरीके से आपको भी स्टील जाल बांधना है। तो यदि आप ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो आपको Plinth बीम में 12 mm की स्टील का यूज करना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन उठता है कि ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बनाने के लिए Plinth बीम में हमें कितनी स्टील बार का यूज करना चाहिए। तो यदि आप ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो आपको Plinth बीम में कुछ इस तरीके से 1 2 3 4 12 mm की चार स्टील बार का यूज करना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि Plinth बीम बनाते समय Plinth बीम में कुछ इस तरीके से जो रिंग लगती है, रिंग लगाते समय हमें एक रिंग से दूसरे रिंग के बीच की दूरी क्या रखनी चाहिए। तो ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बनाने के लिए आपको 6 इंच यानी कि अप्रॉक्स 15 सेंटीमीटर रखना चाहिए। और इसके साथ साथ रिंग को लेकर एक बहुत बड़ा डाउट रहता है कि रिंग बनाते समय हमें इस प्लेन वाली स्टील से रिंग बनाना चाहिए या फिर नहीं। एग्जाम्पल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये जो रिंग है वो बिल्कुल प्लेन स्टील से बनी है, और यदि आप इस स्टील को देखेंगे तो इसकी जो सरफेस है थोड़ी खुरदुरी है यानी कि रफ है।
तो बहुत सारे स्टूडेंट को ये डाउट रहता है कि रिंग बनाने के लिए हमें ये प्लेन स्टील का यूज करना चाहिए या फिर नहीं। तो यदि आप बिल्डिंग बना रहे हो तो बिल्डिंग में प्लेन वाली स्टील पूरी तरह से बैन है, यानी कि बिल्डिंग में आप कहीं पर भी कुछ इस तरीके से जो प्लेन स्टील होती है इसका यूज नहीं कर सकते। बट यदि आप ग्राउंड फ्लोर या फिर फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हो तो केवल रिंग बनाने में आप इस प्लेन स्टील का यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं होगी। सो उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर बनाते समय आपको प्लिंथ बीम में कितने एमएम का स्टील बार यूज करना चाहिए। अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।